दोस्तों कि आपने सुना कि TBS की आने वाली बाइक की फोटो ही लीख हो गई और इस बाइक के फोटो के लीख होने के बाद उन लोगों के सपने भी लीख हो गए जो लोग बहुत दिनों से इंतिजार कर रहे थे TBS जैपलीन का तो इस बाइक की फोटो को देखकर मुझे क्या लगा है और क्या जानकारी मिली है मैं आपको अपने अनुभो के आधार पर बताने की कोसिस करूँगा जिससे आप लोग ये कंफर्म कर पाएं कि आपको इस बाइक को लेना है या फिर नहीं लेना है सबसे पहले हम इस बाइक के फोटो की बात करेंगे और उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब साइद ये बाइक TBS Ronin 225 के नाम से आ रही है अब इस बाइक की फोटो जो साइड से देखी जा रही है उसके बारे मैं आपको बताना चाहूँगा आप देखेंगे आपके स्क्रीन पर है ये फोटो और इसमें देखकर आपको ये लगेगा कि इसमें तीन बाइकों का DNA है सबसे पहले आप साइलेंसर को देखेंगे जिसमें पीछे का जो मफलर है वो आपको लगेगा TBS रेडर की तरह मतलब थोड़ा सा स्कैंबलर वाला लुक इसमें दिया गया है तो मतलब इसका गोल पेट्रोल टैंक और साइड पैनल को देखकर आपको जिसे बजाज बॉकसर लग सकती है बाकी आगे इसमें अपसाइड डाउन फॉर्क है एलेडी लाइट है और डिजिटल मीटर है और लगभग दोसो अस्ती है तीन सुइमें कि इसमें आपको डिस्क ब्रेक साइड डियूल चेनल एबिस के साथ मिल जाएगी और पीछे का डिजाइन जो स्पाइस ओर देखे ग हुआ है उससे तो ऐसा लगता है जैसे थोड़ा सा इन्होंने जैपलीन वाला चीजें उठा ली है और बाकी साइड पैनल और पेट्रोल टेंक को देखकर ऐसा नहीं लग रहा है कि जैसे कोई बहुत खास बाइक आ रही है अब यहाँ पर फोटो को देखकर मैं बता रहा जाती है वैसे ही मुझे यह बाइक लग रही है अब हम इंजन की बात करें यहाँ पर हो सकता है आप लोग आप लोगों को लोग यह कहें कि भाई इसमें नया इंजन है लेकिन इस फोटो को जबकि फोटो साब भी नहीं है मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें जो जैसे अपाचे वाला है और आयल कूल्ड है इंजन तो इसका मतब अपाचे 4B का जो इंजन है उसके आप इसके सलेंडर हेड को देखेंगे उसमें पाइप गई हुई है तो मुझे लग रहा है कि अपाचे 200 4B वाला इंजन ही इसमें आएगा अब आप कहेंगे वो 200 है यह 220 है या 225 है तो ऐसा कैसे हो सकता मैं आपको बताना चाहूंगा 25 CC के लिए लोग इंजन नहीं बदलते हैं उसमें बोर और स्ट्रोक हेड और सेलेंडर को चेंज करने के बाद वाल्ब चेंज करने के बाद टाइमिंग चेंज करने के बाद थोड़ा सा करच को इंपलूब करने के अपाचे में आ रहा है वही इंजन आपको दिया जाएगा एक नए लुक के साथ बस मुझे इस बाइक को देखकर ऐसा लग रहा है और कीमत इसकी लगभग दो लाग के आस पास होगी या तो कम हो सकती है या फिर थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है हाँ अपसाइड डाउन फॉर लगभग मिलेंगे हो सकता है dual channel ABS और Bluetooth connectivity और बहुत सारे जो TBS के features रहते हैं यह सारी चीजे आएंगी अब 220 CC की है जो Apache इनकी है 200 वो लगभग 30-35 की mileage देती है तो यह भी लगभग 30 की आप मान कर चलो कि 28-30 तक की mileage इस bike में आपको मिल जाएगी फोटो को देखने के बाद तो जो पीछे का profile है वो उतना ज्यादा आकर सक नहीं लगा तो अभी भाई फोटो हो सकता है फोटो साप ना हो या फिर गलत एंगल से ली गई हो तो उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूं लेकिन आगे चलकर यह विचार हो सकता है बदल भी जाए क्योंकि जब मैं बेक्त होती हैं वो ऐसे ही आ रहे हैं अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बागती है कि अगर 220 CC का ईजन है और अगर overisquad engine इन्होंने लगाया है और chain इन्होंने बढ़ा दी है हो सकता चलाने में उतना ज्यादा साइध हो सकता मजाना है अब देखने के बाद आने के बाद मैं चान जो कि हमारा कुद का है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है मीसो फ्लिपकार्ट अमेजन पर भीक रहे हैं आप इनको खरीच सकते हैं तो वीडियो के लिए और टीबेस रोनिन के लिए कमेंट जरूर करें वीडियो गर आपको पसंद आई हो प्लीज लाइक से करना न भूले तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यबाद आपका दिन सुभ रहे धन्यबाद